हेलो my dear कॉमियंस, कैसे हो यार? उम्मीद है सब दिन चाक राप चेक और मस्त होंगे। अब निक्कू भैया आए हैं, कुछ ना कुछ खास लाए हैं। जी हाँ, थोड़ी देर में बताता हूँ। पर क्या आपके मन में भी ये सवाल आ रहा है कि यार भैया मुझे यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी चाहिए, मेरे को मेरे कैरियर में बहुत अच्छा करना है, उसके लिए कॉलेज का बहुत बड़ा योगदान है, मगर उसके लिए तो CUET करना पड़ता है, उसका एग्जाम पास करना पड़ता है, और मैं तो अभी तक बोर्ड में फंसा हुआ हूं, तो मैं बोर्ड के साथ CUET कैसे करूं? जब मेरे बोर्ड कंप्लीट होंगे तो क्या मेरे पास इनफ टाइम होगा कि मैं CUET अच्छे से तैयार कर सकूं? तो बस इसी पर यह वीडियो है। तो निक्कू भैया आज आए हो, क्या खास लाए हो? तो मैं आपके लिए how to manage board and CUET both ये समझाने के लिए आया हूं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको एग्जाम समझने, इनके पैटर्न्स को समझना पड़ेगा। तो आइए इसकी थोड़ी सी विवेचना करते हैं। तो देखिए, बोर्ड वर्सेस CUET, सबसे पहली बात सिलेबस। तो आप चेक कीजिए कि आपके बोर्ड में जिस भी सब्जेक्ट से, जिस भी डोमेन से आप हैं, उसका सिलेबस क्या है, क्योंकि कुछ कुछ चेंजेस हर जगह पर है, खासकर सीबीएसई बोर्ड और हमारा जो CUET का सिलेबस है उसमें काफी अंतर है। तो सबसे पहले तो भैया सिलेबस में अंतर है। हाँ भैया सिलेबस में अंतर है, लेकिन क्या हंड्रेड परसेंट अंतर है? नहीं, मैक्सिमम से मैक्सिमम, अगर मैं मिनिमम से मिनिमम कर दूं, यानी कि सिक्सटी परसेंट तो सेम होगा ही ना यार, फोर्टी परसेंट का डिफरेंस होगा। तो पहले तो भैया अपने दिमाग में ये बैठाओ ये डिफरेंस कौन सा, और कईयों में तो ये भी नहीं होगा, ट्वेंटी परसेंट, टेन परसेंट का ही डिफरेंस होगा, है ना। ठीक है भैया, एक प्रॉब्लम आ रही है सिलेबस की, पर इसमें अगर मैं देखूं तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कॉमन है, थर्टी परसेंट प्रॉब्लम है, उसको टैकल करेंगे, उसको चेक करेंगे कौन से सिलेबस में डिफरेंस है। ठीक है भैया, पहली चीज हो गई। दूसरा एग्जाम पैटर्न, भैया बोर्ड में ना एक नंबर का भी आता है, दो का भी आता है, तीन का भी आता है, पांच, चार, छह, इन सब का भी आता है, और CUET तो सिर्फ एमसीक्यू पैटर्न है। तो यहां पे तो भैया मार्किंग स्कीम किसके बेसिस पर होती है? दो, तीन, चार, पांच, यानी कि यहां पे एक्सप्लेनेशन भी चाहिए पड़ता है भैया। मैंने कहा अच्छा हाँ यार बात तो सही है। और यहां पर, यहां पर तो भैया एमसीक्यू पैटर्न होता है, चार ऑप्शंस होते हैं, उसमें से एक को टिक करना पड़ता है। हाँ यार ये भी एक प्रॉब्लम है। अच्छा जी चलो आगे बढ़ते हैं। कॉन्सेप्ट और राइटिंग, भैया यहां पर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो टिक करने में टाइम नहीं लगेगा, लेकिन यहां पे लिखना भी पड़ेगा, आपको लिखना भी आना चाहिए, कोई वर्ड्स, कीवर्ड्स, इन सबको भी समझना पड़ता है, है ना। हाँ भैया ये भी एक डिफरेंस है। तो बहुत सारी चीजों में तो अंतर आ रहा है। और जर्नल टेस्ट, यहां पर तो आपका जो डोमेन है उसमें नहीं पड़ता है, यहां पर भैया आता है, यहां पर नहीं आता, तो ये एक प्रॉब्लम है। तो ध्यान से देखिएगा, ये तो एक मेजर प्रॉब्लम है कि अगर आप कोई ऐसा कोर्स चूज करने वाले हैं जिसमें जीटी के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है तो भैया पढ़ना पड़ेगा। अब इसमें और कोई ऑप्शन है क्या? नहीं, क्योंकि अगर आप कोई ऐसे सब्जेक्ट को चूज करना चाहते हैं जिसमें वो यूनिवर्सिटी कह रही है कि हमें जीटी के भी मार्क्स चाहिए, तो जनरल टेस्ट तो पास करने पड़ेंगे, उसमें मार्क्स तो लाना पड़ेगा। अब ये बोर्ड के साथ तैयार हो सकता है क्या भैया जी? तो जाहिर सी बात है कि देखो इसमें थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस हैं, मगर फिर इसमें एक ऑप्शन भी तो है यार कि बोर्ड के बाद तो ऑप्शन है ही। और अगर आप सच में top of the top college पाना चाहते हो तो फिर आप पढ़ने वाले बच्चे होंगे, मुंगेरी लाल नहीं होंगे कि बैठ के आए है क्या हसीन सपने हैं, देखो मैं एसआरसीसी में घूम रहा हूं।
या कोई भी जो भी आपके फेवरेट कॉलेज होंगे उसमें घूम रहा, आए हाय। और मेहनत की बारी में अरे पहले सपने देख लेता हूँ, ऐसे तो नहीं होगे ना आप, आप तैयारी कर चुके होंगे। तो अगर आप तैयारी कर चुके हो, दो तीन बार आप रिवीजन कर चुके हो, अभी तक आपका या तो प्री बोर्ड हो गया होगा या होने वाला होगा, तो प्री बोर्ड देकर देखो आपकी तैयारी कैसी है। अगर अच्छी है तो जीटी की तैयारी अभी से कर लीजिए। हमारे Commerce Wallah चैनल पे तो अब क्लासेस भी आने लग गई हैं, होप्स हो कि CUET के सारे सब्जेक्ट्स की आने लग जाएंगी, तो वहां से भी आपकी तैयारी हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन तो यही है भैया कि अगर आपको वो डोमेन चाहिए, वो कॉलेज चाहिए, वो हमारे पास जो भी जैसे इकोनॉमिक्स ऑनर्स है या बाकी सारे ऑनर्स होते हैं, उसमें अगर वो चाहिए तो जाहिर सी बात है कि भैया इसको एग्जाम को निकालना पड़ेगा, तो इसकी फिर अभी से तैयारी कीजिए, क्योंकि अगर आपका लक्ष्य बड़ा है तो आपकी मेहनत भी बड़ी होगी ना यार। अगर मुंगेरी लाल हो तो भैया क्षमा चाहूंगा, फिर तो मुश्किल है, है ना। लेकिन अगर मुंगेरी लाल नहीं हो, सच में जेन्युइनली मेहनत करना चाहते हो, तो फिर ये हो सकता है, मैनेज तो आराम से हो जाएगा। अब ये तो डिफरेंस है, लेकिन भैया इसको टैकल कैसे करें, क्या चीजें हैं, क्या पॉजिटिव पॉइंट्स है। नेगेटिव तो समझ में आ रहा है, लेकिन क्या सिर्फ नेगेटिव देखेंगे तो पॉजिटिव हो पाएगा? नहीं ना। Let's see the positive, how to tackle. तो सबसे पहली बात भैया जी, कॉमन टॉपिक्स जो भी हैं उनको विद एमसीक्यूज कर लो। आपने कॉमन टॉपिक्स पढ़ा, उसकी थ्योरी पढ़ी, उसकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी ली, उसके एमसीक्यूज क्वेश्चन लगा लो, क्वेश्चन लगा लो, कॉमन हो गया ना। तो यानी कि 70-80% आपका बोर्ड के साथ तैयार हो गया, 70% या 80% आपका बोर्ड के साथ तैयार हो गया, और कईयों में तो 90% तैयार हो गया। विद एमसीक्यू क्वेश्चन कर लो, एक्सप्लेनेशन भी सीख लिया, कॉन्सेप्ट भी सीख लिया, एमसीक्यू के क्वेश्चन भी कर लिए, तो CUET की तो तैयारी हो रही है। अगर आपने एक मूवी देखी होगी कराटे किड से शायद, उसमें बच्चे से ऐसे झाड़ू पोछा पता नहीं क्या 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 करवा रहा होता है, ऐसे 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 करके, तो बच्चा बहुत इरिटेट हो जाता है, लगता है अरे यार मुझे कुछ सिखा नहीं रहा गुरु, बस मेरे से अपने घर का काम करवा रहा है, बहुत ही बेकार टीचर तो नहीं है ये, ऐसा होता है ना। फिर वो उसको गुस्सा करता है, फिर वो बोलता है अच्छा ठीक है इसको ऐसे करो ऐसे करो, फिर वो देखता है अरे मैं तो भयंकर सीख गया हूं। तो यही पॉइंट यहां भी है, आपके मन में आ रहा हो कि यार CUET में कुछ अलग होगा, कुछ करिश्मा हो रहा होगा, पता नहीं कौन सा भयंकर सा पहाड़ लेकर आ रहा है CUET. नहीं सर, सब कुछ सिंपल है अगर आपने पढ़ा हुआ है तो। तो आप आराम से पढ़ो ना यार। और पहाड़ों में भी तो लोग अब कर रहे हैं, हमारे देखो जवान, मतलब जो हमारे वर्कर्स फंस गए थे, इंसानी कॉन्शियसनेस इतनी पहुंच चुकी है, इतनी सारी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि हमने, हालांकि काफी टाइम लग गया, लेकिन हमने उनको निकाल लिया, we won. तो जब पहाड़ों में भी छेद करके अब हम अपना रास्ता बना लेते हैं, तो ये तो CUET है यार, यूं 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 पास कर लेंगे। कैसे? तो भैया जी पहला पॉइंट तो आ गया कॉमन टॉपिक्स एमसीक्यू के साथ तैयार करके। दूसरा पॉइंट क्या है भैया कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखिए, सैंपल पेपर कीजिए। अगर आप बोर्ड की तैयारी कर रहे हो तो उसके पेपर तो कर ही रहे हो ना यार, साथ साथ एक बार, एक बार प्रीवियस ईयर के CUET के पेपर्स भी देख लीजिए, देख लीजिए कम से कम। मैं ये नहीं कह रहा कि आप पूरे सॉल्व करने ही बैठ जाओ, क्योंकि पहले तो बोर्ड हमारी प्रेफरेंस है, लेकिन भैया जी CUET के पेपर देखो तो सही कितना बन रहा है। लेट सपोज अगर आपको 50% भी बन रहा है तो 50% तैयारी हो गई ना यार, 60% बन रहा है तो 60% तैयारी होगी। भैया अगर कुछ भी नहीं बन रहा तो भैया जी पहले आप बोर्ड की तैयारी कर लो, क्योंकि इसका मतलब आपने ढंग से पढ़ा नहीं है।
ठीक है जी, जो सच है वो सच है, और सच हमेशा साफ सुथरा ही बोलना चाहिए। Now time to time revision, अगर मान लीजिए आप बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं और टाइम टू टाइम रिवीजन कर रहे हैं तो यकीन मानिए CUET की आपकी तैयारी हो रही है। This is just a mental aspect कि आपको लग रहा है कि पता नहीं CUET में अलग क्या होने वाला है। अगर आप रिवीजन कर रहे हैं तो CUET की तैयारी हो रही है, that is a positive point. तो टाइम टू टाइम रिवीजन जरूर कीजिए, क्योंकि जब हम बोर्ड की तैयारी कर रहे होते हैं, जैसे प्री बोर्ड आ गया, अब हमने कुछ चैप्टर पढ़े, कुछ छोड़ दिए, फिर अगला बोर्ड आएगा कुछ पढ़े, तो बोर्ड के वक्त हमारा दिमाग बहुत तेज भाग रहा होता है, तो हमारा रिवीजन पे ज्यादा ध्यान नहीं होता है। ठीक है, हमारा रिवीजन करने का मतलब क्या है, चिंतन मन। रिवीजन करने का मतलब पढ़ना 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 पढ़ना, इस तरीके से पढ़ना कि सब कुछ आपके अंदर है, कॉन्सेप्चुअली अंदर है। क्योंकि बोर्ड में हमारे पास कई बार क्या होता है, हमें पता होता है ये ये क्वेश्चन आने वाले, सैंपल पेपर हमने कर लिया, तो हमारी पूरी नजर उसी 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 क्वेश्चन पे होती है, जबकि CUET में अंदर के भी सवाल आते हैं। तो प्लीज टाइम टू टाइम जब आप रिवीजन कर रहे हो ना, तो अंदर के कॉन्सेप्ट्स को भी रिवीजन कीजिए, थोड़े छोटे छोटे डीप कॉन्सेप्ट्स को भी आपको समझना है, भले ही उनसे, उनसे एक्सप्लेनेशन पार्ट में ज्यादा सवाल आता हो या ना आता हो। ठीक है, ये कोशिश करनी है रिवीजन के टाइम। एक बार आपने ऊपर से रिवीजन किया, नहीं, अंदर से रिवीजन करो, भले ही दो दो टुकड़ों में करो, एक बार में सारा नहीं हो रहा, दो दो टुकड़ों में करो, लेकिन अंदर से रिवीजन करो तो आपका काफी काफी हेल्प हो जाएगी। देन उसके बाद आफ्टर बोर्ड, भैया CUET ही CUET है। आफ्टर बोर्ड आपके पास एग्जाम है, बहुत सारे बोर्ड्स के तो फरवरी से लेकर मार्च के बीच में एंड हो जाएंगे, इकतीस मार्च तक मोस्टली एंड हो जाता है, एक दो पेपर बचता है आपका। ठीक है, तो जाहिर सी बात है उसमें छुट्टियां मिलेंगी आपको, तो उस टाइम तो CUET ही CUET है। तो भैया बोर्ड की अगर अच्छे से तैयारी कर ली तो CUET में कुछ छोटी मोटी 20-25% कमी रह भी रही है तो वहां से कवर कर लेंगे यार। यहां से कम से कम मेरे हिसाब से अगर मई में भी एग्जाम होता है 15 के बाद, तो आपके पास काफी डेज बचते हैं, काफी डेज बचते हैं आपके पास सर। तो CUET ही CUET होगा ना यार, तो उस टाइम पे वहां पे और तैयारी कर लेंगे जो थोड़ा बहुत रह रहा होगा। तो मेन फोकस क्या है, आपको ध्यान रखना है कि बोर्ड की तैयारी अच्छे से कीजिए, डीप नॉलेज के साथ कीजिए, तो CUET का पहाड़ भी चढ़ ही रहे हो आप, आपको बस पता नहीं है। जैसे ही बोर्ड की तैयारी अच्छी है ना, तो यहां से ऐसे घूम के जाओगे, यहां CUET मिल जाएगा। लेकिन अगर ये तैयारी अच्छी नहीं है तो CUET का पहाड़ इतना ही बड़ा है फिर भैया, समझ रहे हो। या बोर्ड में आप सोच रहे हो 50 60 70% यहां ले आऊंगा, तो फिर CUET में भी चढ़ना पड़ेगा, फिर जाहिर सी बात है कॉलेज नहीं मिलेगा सर, बहुत हो गया है, बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन है, तो थोड़ा तो पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, अब इसमें एक मेजर रोल चीज प्ले करती है जो कि किसी के भी जीतने और हारने का कारण होती है, और वो होता है माइंडसेट। आपका माइंडसेट कैसा है कि आप इस बात पे खुद पे भरोसा कर पा रहे हो कि हां मैं कर लूंगा। ये पहले खुद पे तो भरोसा करो, दूसरे तो बाद में भरोसा करेंगे। तो पहले आपको इस डर को निकालना है। थोड़ा डर हमेशा सही होता है। बच्चे मुझसे कहते हैं भैया मेरा सब कुछ हो गया फिर भी स्ट्रेस हो रहा है। ये थोड़ा डर तो सही होता है क्योंकि ये आपको ग्राउंडेड रखता है। लेकिन इतना डर कि पता नहीं यार CUET में क्या ही होगा, मैं करूं कि नहीं करूं, बस यही सोचे जा रहे सोचे जा रहे। अरे भैया सोचना नहीं, पढ़ना होता है। और अगर ज्यादा ही टाइम है तो थोड़ा खेल कूद लीजिए, खेल कूदने से भी काफी टेंशन रिलीज होते हैं, या जो आपकी हॉबीज हैं जो आपको पसंद है वो कर लीजिए। ठीक है, तो माइंडसेट बनाइए कैसा कि जब औरों ने किया है तो हम किसी से कम थोड़े ही हैं, हम भी करेंगे, हम भी करेंगे। इंसान वो भी था, इंसान हम भी हैं।
जब उसने किया तो हम भी करेंगे। ये माइंडसेट होना बहुत जरूरी है। और बोर्ड के साथ करेंगे, बोर्ड में भी मार्क्स लाएंगे, CUET में भी मार्क्स लाएंगे। तो उसके लिए आपके पास कुछ, मतलब मेरी ओर से आपके लिए कुछ लाइंस हैं, तो आप समझे कि क्या पॉजिटिव्स हैं, किस किस तरीके से आप चल रहे हो। और यकीन मानिए दोनों राहें जाके लास्ट में मिलेंगी, दोनों पहाड़ों की चोटाई सेम है। अगर आपने ये पहाड़ चढ़ लिया तो CUET वाला पहाड़ आप चढ़ ही रहे हो, बस आपको दिख नहीं रहा क्योंकि थोड़ा सा मुड़ना पड़ेगा। बोर्ड के एग्जाम होते ही जैसे मुड़ोगे, सी, अरे CUET का पहाड़, अरे ऐसे कहोगे आप, लेकिन ये वाला पहाड़ अच्छे से चढ़ तो लो, ठीक है जी। और कुछ लाइंस क्या, हम मचाएंगे, बोर्ड हो या CUET, सब में मार्क्स भी लाएंगे और अपने पसंद की यूनिवर्सिटी में अपनी पसंद की यूनिवर्सिटी भी पाएंगे। ये बिलीव रखो अपने अंदर कि भैया हम मचाएंगे और इसमें टेंशन नहीं लेंगे, हंसते खेलते पढ़ते हुए, क्योंकि पढ़ाई को टाइम डिवोट करेंगे। अब तो ऐसा टाइम आ गया कि आपको भी लग रहा हो कि नहीं भाई एक्स्ट्रा टाइम देना है पढ़ाई को, है ना। तो जब आप एक्स्ट्रा टाइम देने लगे हो तो तैयारी भी होती जाएगी। थोड़े बहुत जो डिफरेंसेस हैं वो हमने डिस्कस कर लिए, उसको टैकल कैसे करना है वो भी हमने डिस्कस कर लिया। बस इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, बी कॉन्फिडेंट। दोनों पहाड़ सेम हैं, जैसे ही आप ये वाला पहाड़ पूरा करोगे आप देखोगे कि वहां पर आप ऑलरेडी चढ़ चुके हो, मुड़ते ही आपको CUET की चोटी पे मिलोगे आप, ठीक है जी। और ये सब कैसे करना है, एक मुस्कुराहट के साथ। तो भैया जी have smiles, spread smiles, because इसका भी अपना मजा है। जब आप प्रेशर लोगे, जब परफॉर्म करोगे, जब जीतोगे तो धोनी जैसी फीलिंग आएगी, धोनी जी जैसी, कोहली जी जैसी, रोहित जी जैसी फीलिंग आएगी कि यार सब देख रहे थे, मतलब सब आपकी नजर में देखते ना, आसपास के सब लोग देख रहे थे, मेरे को प्रेशर था कि मुझे बोर्ड भी पास करना है, CUET भी पास करना, और मैंने लगा दिया छक्का। जैसे 2011 में वर्ल्ड कप जीते थे, अब इस बार तो नहीं जीत पाए, आह, लेकिन 2011 में जीते थे, वो, वो मेमोरी याद आती है। तो ऐसे ही जब CUET के मार्क्स आएंगे तो आपको खुशी होगी, ठीक है। तो मुस्कुराइए, अच्छे से तैयारी कीजिए और जो भी पॉइंट्स बोले हैं मैंने उसको समझिए, माइंडसेट से हमेशा स्ट्रांग रहिए, ठीक है जी। फिर CUET क्या, बोर्ड में भी हम, अ, बोर्ड क्या, CUET में भी हम मचाएंगे और अपनी टॉप की यूनिवर्सिटी में जरूर जगह पाएंगे। इस थॉट के साथ चलते हैं, तो tata tata tata, bye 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 bye.